ओम असमत गुरुब्यो नवाः ओम श्रीमते रावानुजाय नवाः कारकम्य हमारे साथ पस्तित तेलंगनागी राजपाल डॉक्टर तमिल साई जी पुझ्य श्री जीयर स्वामी जी केंद्रिय मंत्रि मंदल के मेरे सायोगी स्री जी कष्ट्र रिडी जी स्रिमान डॉक्टर रामेश्वर राव जी भागवद विभीतियों से संपन्न सभी पुझ्य संतगान देवियों और सज्जनों आज मा सरस्वती की आराधना के पावन पर्व वसंत पंचिबी का सुब आउसर है मा शार्दा की विशेश खुर्पा अउतार स्री रामानुजाचारिय जी की प्रतिमा इस आउसर का स्थापित हो रही है मैं आप सभी को वसंत पंचिबी की विश्व कामनाय देता हूँ मैं मा सरस्वती से ये प्रार्थना करता हूँ कि जगत गुरु रामानुजाचारिय जी का ज्यान विश्व का पत्ध प्रदर्शन करे साथियों हमारे यहाँ कहा गया है ध्यान मुलम गुरु मुर्ति ध्यान मुलम गुरु मुर्ति अर्थाथ हमारे गुरु की मुर्ति ही हमारे ध्यान का केंद्र है क्योंकि गुरु के माध्यम से ही हमारे लिए ज्ञान प्रगट होता है जो अबोध है हमें उसका बोध होता है अब प्रकट को प्रकट करने की ये प्रेना सुक्ष्म को भी साकार करने का ये संकल्प यही भारत की परंपरा रही है हमने हमेशा उन मुल्यों और विचारों को आकार दिया है जो यूगों यूगों तक मानवता को दिशा दिखा सके आज एक बार फिर जगत गुरु स्री रामानुजा चारे जी की इस भव्य विशाल मुर्ती के जरिए भारत मानविय उर्जा और प्रिर्णाओं को मुर्तस रूप दे रहा है रामानुजा चारे जी की ये प्रतिवा उनके ज्ञान वैराग्या और आदर्शों की प्रतिख है मुझे विश्वास है ये प्रतिवा नकेवन आने वाली पीडियों को प्रेडा देगी बलकि भारत की प्राचीन पहचान को भी मजबूत करेगी मैं आप सभी को सभी देश्वास्यों को और पूरे विश्व में विश्व में फैले रामानुजा चारे जी के सभी अनुयाईयों को इस उसर पर अनेक अनेक बढ़ाई देता हूं साथियों अभी ले एक सो आठ दिव्य देशम मंदिरों के दर्शन करके आ रहा हूं किसी विचार को या तो स्विकार किया गया है या फिर उसका खंडन किया गया है लेकिन भारत एक ऐसा देश है जिसके मनिश्यों ने ग्यान को खंडन मंदन स्विक्रुती अस्विक्रुती इससे उपर ही उठा करके देखा स्वयम उससे उपर उठे दिव्यत्रष्टी से उस्विवात को देखा हमारे यहां अद्वैद भी है और द्वैद भी है और इन द्वैद अद्वैद को समाहित करते हुए स्री रामानुजाचारी जी का विशिष्टा द्वैद भी हमारे लिए पहरना है रामानुजाचारी जी के ज्यान की एक अलग भव्यता है साधान द्रस्ती से जो विचार परस पर विरोधा बासी लगते हैं रामानुजाचारी जी उन्हें बड़ी सहस्ता से एक सुत्र में पिरो देते हैं उनके ज्यान से उनकी व्याख्या से सामान्य से सामयन्य मानवी भी उससे जूड़ जाता है आप देखिए एक और रामानुजाचारी जी के भाष्यों में ज्यान की पराकाश्टा है तो दूसरी और वे भक्तिमार्क के जनक भी है एक और वो सम्रुद्ध सन्यास परंपरा के संत भी है और दूसरी और गीता भाष्य में कर्म के महत्वकों भी अत्यंत उत्तम रूप में प्रस्तुत करते हैं वो खुद भी अपना पूरा जीवन कर्म के लिए समर्पित करते रहें रामानुजाचार्य जी ने संस्क्रिट ग्रंथों की भी रचना की और तमिल भाषा को भी भक्ती मार्ग में उतना ही महत्व दिया आज भी रामानुज परंपरा के मंदिरों में थिरुपावाई थिरुपावाई के पाट के बिना शायद ही कोई अनुष्ठान पूरा होता हो सात्यों आज जब दुनिया में सामाजिक सुधारों की बात होती है प्रगती शिल्का के बात होती है तो माना जाता है कि सुधार जडों से दूर जाकर ही होगा लेकिन जब हम रामानुज परंपराई जी को देखते हैं तो हमें ऐसास होता है कि प्रगती शिल्का और प्राचिन्ता में कोई विरोध नहीं है यह जरूरी नहीं है कि सुधार के लिए अपनी जडों से दूर जाना पड़े बलकि जरूरी यह है कि हम अपनी असली जडों से जूड़े अपनी वास्तविक सक्ती से परिचित हो आज से एक हजार साल पहले तो रूडियों का दबाओ अंदविश्वास का दबाओ कलपणा के बहार कितना जादा रहा होगा लेकिन रामा नुजा चारे जी ने समाज में सुधार के लिए समाज को भारत के असली विचार से परिचित करवाया